जैश्री कुष्ण मित्रों फिर एक बार बहुत-बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का आज हम बात करेंगे तुला राश के बारे में तुला राशी वाले प्रेम समंधों में कैसे होते हैं तुला राशी वालों के प्रेम समंध किस तरह के होते हैं इनके मन में क्या विचार चलते रहते हैं प्रेम समंध को लेकर इसके बारे में चर्चा करेंगे ये तुला राशी वालों का प्रेम समंध का राशी फल चंद राश पर अधारित है यानि मौनसाइन पर जिन लोगों को अपनी राशी नहीं पता है वो लोग अपनी जनकुनली में ये देख लें कि चंद्रमा उनकी किस रासी में है जिस रासी में चंद्रमा है वो ही उनकी रासी है जिनके पास जनकुनली नहीं है वो अपने नाम के पहले अच्छर से अपनी नाम रासी जान सकते हैं और ये राशी फल अपनी नाम राशी से देखवा सुन सकते हैं और कौन-कौन से अच्छर तुला राशी में आते हैं वो आप वीडियो में देख सकते हैं और अपनी राशी जान सकते हैं तो चलिए मित्रों सुरू करते हैं, जान लेते हैं तुला राशी वाले प्रेम सम्मंद में किस तरह के होते हैं, तो तुला राशी वाले प्रेम सम्मंद में अच्छे होते हैं, बहुत ही बैलेंस होते हैं, बहुत ही समझदार, सामाजी किस तरह अच्छा, अगर आप तुला आज से प्रेम करते हैं तो प्रपोज इनको बहुत ही सरल तरीके से कर सकते हैं यह अपने साथी का ख्याल रखते हैं बहुत ही सहन सील होते हैं बहुत ज्यादा नहीं सोचते आपके सुभाव को देखेंगे और सुभाव को देखकर आपकी तरफ आकर्शित हो जाते हैं यह प् संद कर लेते हैं समंधों में अच्छे होते हैं आपकी गलतियों पर भी ज्यादा नहीं चुड़ते बस आप से पूछेंगे कि आपने ऐसा क्यों कहा ऐसा क्यों किया अगर आप सही हैं तो कोई समस्या नहीं है ये आपको सिर्फ समझाएंगे कि आप ऐसा मत करो और बस मान जा सभी से मिलकर रहना सच्चे प्रेम को हासिल कर लेना तुलाराशी वालों के लिए एक बड़ा काम होता है इनका इस तर थोड़ा उपर है इसलिए इनके दिल में अपनी जगह बना पाना थोड़ा मुश्किल होता है लेकिन अपने प्रेम सम्मंद में पूरी तरह समर्पित रहते हैं अपने सम्मंदों में संतुलन सांती बनाये रकने के लिए बहुत मह्नत करते हैं तुलाराशी के लोग अकेले नहीं रह सकते उन्हें हमेशा अपने आसपास लोगों की जरूरत होती है इनके साथी को बहुत धैर रखने की जुरुत होती है क्योंकि इनकी अपेच्छाएं बहुत ज़्यादा होती हैं बहुत ही आकर्सक होते हैं साथी साथ ये भी चाहते हैं कि इने हर चीज में perfection मिले ये एक बहुत समर्पित प्रेमी साबित होते हैं जो हर वो चीज करते हैं जिससे इनके साथी को खुसी मिले तुलाराशी के लोग आकर्सित करने की छमता रखते हैं और flood करना इनके सुभाव में सामिल होता है अगर इनका partner धहर बनाये रखे इनके साथ अच्छे से पेस आए और इन्हे भरपूर प्रेम दे तो ये अपने समंध को इस्थाई रखने की हर कोसिस करते हैं अपने वैभाईक समंधों के लिए भी ये कुछने कुछ रोमांटिक करते ही रहते हैं इन्हें बहस करना बिलकुल भी पसंद नहीं होता है और तुला राशी के लोग परिस्तितियों के अनुसार ढल जाते हैं किसी को बड़ी आसानी से माफ भी कर देते हैं और उसे भूल भी जाते हैं बायुतत्य प्रधाम राशी है, स्वामी सुक्र है, बायुतत्य होने से ये ख़़ा ख्याली पुलाव भी बनाते रहते हैं, हर बात को बढ़ चड़ करने के इनकी आदत होती है, सुभाव से सांत होते हैं, फिर भी ये कतई अकेला नहीं रह सकते, भीड़ भाड में रहना पस संध है, अपने साथी को बहुत महतो देते हैं, अपने परिवार के प्रतिवी समर्पित होते हैं, अपनी परेशानिया अक्सर किसी को नहीं बताते, लेकिन अगर कभी किसी को अपनी परेशानिया बताने लग जाएं, तो फिर पूरी सभी बाते बताते हैं, अच्छे दोस् नहीं करते हैं बहुत जल्दी इनको अपमान वाली बातें लग जाती हैं फिर ये वो बातें कभी भी नहीं भूलते हैं ना कभी फिर ये किसी को माफ कर पाते हैं जिसकी बातों से इनका अपमान हो गया उसको ये अपने दिल से कभी माफ नहीं कर पाते हैं महंती बहुत होते ह आसानी से अपनी गलती नहीं मानते हैं इनके जीवन में थोड़ा संघर्स रहता है जीवन में थोड़ा अफेंड डाउन रहता है और छल कपट से इनका कोई भी व्यक्ति फाइदा नहीं उठा सकता सचाई से इनसे आप मदद मांगे तो ये दिलो जान से आपकी मदद के लिए तियार हो जाएंगे नयाय के लिए अपनों से भी लड़ जाते हैं इनसे आप धमकी दे कर कोई भी कारे नहीं करवा सकते ना ही कोई चीज प्राप्त कर सकते हैं अंचित दवाव सहिन नहीं करते हैं सौकीन होते हैं इनको अच्छे अच्छे बस्ट तथा सब तरहें के सुक पसंद होते हैं, बुद्धिमान, समझदार और चतुर होते हैं, अपने जीवन साथी को बहुत प्रेम करते हैं, इनको अपने घर परिवार और संपत्य से भी बहुत लगा होता है, इनकी कलपना सकती अच्छी होती है इन में त्याक की भावना होती है, इनके जीवन में प्रेम महत पूर्ण होता है, ये लोग प्रेम में जल्दी पड़ जाते हैं, पर इन्हें प्यार में सफलता ज्यादा नहीं मिल पाती है, इनको अपने जीवन साथी को बहुत प्रेम करते हैं, या कहें तो विवाह के प्र सी खूवियां देखना चाहते हैं, इनकी चाहत एक आदर्स प्र्यमि प्रेमिका की होती है, अच्छा तालमेल बिठाने वाले और अपने प्रेमि या प्रेमिका के भाउं को भली भाति समझने वाले होते हैं, इनकी खासियत यहाइए कि जब भी आपके साथ होंगे, तब आप आपको हर प्रकार से संतुर्ष रखने का प्रयास करेंगे और मांसिक सारेरिक क्रूप दोनों से ही आनंद की प्राप्ति करना और कराना इनका प्रयास रहेगा ये ये क्रोमांटिक प्रेमी सावित होने के साथ ही आपकी समस्याओं को सरलता से हल करने वाले होते हैं ये लेते हैं और किसी तरह का टक्राव पसंद नहीं करते हैं और कभी कभी खुद पर भी बहुत भावुक हो जाते हैं बहुत जल्दी अपने जीवन से भी परिशान हो जाते हैं जीवन में एक रस्ता इन एच्छी नहीं लगती है तुलाराशिवालों को कुछ उताबलापन भी रहता है प्रेमी प्रेमिका के प्रति रोमांटिक भी बहुत होते हैं कुछ तुलाराशिवाले ऐसे भी होते हैं जिनके एक से ज़्यादा भी प्रेमसंद देखे गए हैं ये मदद करने वाले होते हैं आप जैसे हैं बैसे ही रहो अगर इनको लगा कि आप सही है आप अच् किसे माफी माँग लें प्रिस्थिती कैसी भी हो ये सोयम को उसके अन्रूब ढाल लेते हैं छोटी सी छोटी बात भी इनके मस्तिक्स को बेचैन कर देती है इनमें अद्भुत कल्बना सकती होती है इनके लच्छ सदा उँचे होते हैं, न्याय प्री तथा अनुसासन के प्रतिरुजान अधिक रहता है, परुपकार की भावना आत्ते धीक होती है, और तुला राशी वाले ब्यक्ति जो होते हैं, हरदे से दैयालू होते हैं, और कहना चाहिए ज़्यादा तर सत्य बोलने की क कोसिस करते हैं, इसलिए अपने प्रेमी प्रेम का से भी सत्य ही चाहते हैं, महनती बहुत होते हैं, और अगर इनसे प्रेम में कोई गलती होती है, तो ये आसानी से नहीं मानते हैं, इनके जीवन में थोड़ा संघर्स रहता है, खास कर प्रेम समंधों में इतना संघर्स नह प्रश्णाव जिवन पसंद है लेकिन इनको अपने परिवार के साथ ही सुक महसूस होता है। तो कुछ इसतर है के होते हैं तुलाराशी वाले प्रेम समंदों में और सोभाव और विभार में तो अगर आपका प्रेमी या प्रेमी का तुलाराशी का है या प्रेम समंध कैसे होते हैं, इनका बेभार कैसा होता है, सुभाव कैसा होता है, इसके बारे में कुछ चर्चा की, ये तुला राशी वालों का राशी फल, सामाने राशी फल है, ये सभी जातकों पर पूर्ण रूप से प्रभावी होगा, ऐसा बिलकुल भी संभब नहीं है, आप सभी स्वस्त रहें, आयश्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना है, जै श्री कृष्ण